डेली शाम छः बजे आपको उत्तराखंड पीएससी का, उत्तराखंड पीसीएस जो फॉर्म आया है उसके वीडियोस मिलेंगे डेली शाम छः बजे, और डेली रात आठ बजे आपको सड़सठवें BPSC Pre के वीडियोस मिलेंगे। तो आप लोग जिस परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं सारे वीडियोस देख लीजिएगा। इन दोनों की प्लेलिस्ट भी हमने बना दी है और संबंधित जो पीडीएफ होंगे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मिल जाएगा वीडियो और जो पीडीएफ होंगे ज़रूरी करंट अफेयर्स आदि के। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। आज बीपीएससी का ये एक लुक है कि किस तरह के प्रश्न आते हैं, एक बानगी आपको प्रस्तुत कर रहे हैं। कल से विस्तृत तैयारी आपकी स्टार्ट होगी। प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस रहेंगे, कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। विजयनगर साम्राज्य के प्रसिद्ध शासक राजा कृष्णदेवराय के प्रमुख ग्रंथ अमुक्त माल्यद की भाषा है। देखिए, इन्होंने कई ग्रंथों की रचना की थी, उसमें अमुक्त माल्यद बहुत फेमस है। ये जो है तमिल तेलुगु भाषा में थी, बी वाला राइट आंसर है। राजा कृष्णदेव राय ये विजयनगर साम्राज्य के सबसे प्रतापी राजा थे। तुलु वंश, चारों वंशों में जो तुलु वंश था, तुलु वंश के शासक थे। इन्हीं के दरबार में अष्टदिग्गज रहा करते थे, कला प्रेमी थे। जो आप तेनालीराम रामकृष्ण की कहानी सुनते हैं वो इन्हीं के अष्टदिग्गज में से एक थे, इन्हीं के दरबार में रहते थे, बहुत चालाक व्यक्ति थे। संस्कृत भाषा में भी इन्होंने दो प्रमुख नाटकों की रचना की थी। पूछ सकता है जामवती कल्याणम और उषा परिणय, उषा परिणय और जामवती कल्याणम। आगे बढ़ेंगे तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी। निम्नलिखित में से कौन सा योग में सही सुमेलित है? देखिए, ये एक बानगी प्रस्तुत करता है कि अगर आप बीपीएससी देने जा रहे हैं तो इतना आसान मत समझिए, प्रश्न जरूर आसान होते हैं, लेकिन ये वाला जो ऑप्शन है आपको कंफ्यूज कर देता है। तो इसमें देखिए, दक्कन विद्रोह तो गलत है, 1875 में हुआ था। मोपला विद्रोह 1921 में हुआ था, तो ये भी गलत है। नील विद्रोह सही है अठारह सौ उनसठ से बासठ के बीच। पाबना विद्रोह भी सही है अठारह सौ सत्तर से अस्सी के बीच। इसीलिए कहते हैं ये आप सीरीज ज़रूर लगाइएगा पूरी। तो एक से अधिक अर्थात सी और डी दोनों सही हैं। इंडियन कोल एवं लिग्नाइट रिसोर्सेज 2019 की रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य लिग्नाइट के भंडारण में सर्वोच्च है? तो तमिलनाडु में नेगवेली क्षेत्र है और मन्नारगुड़ी क्षेत्र है, ये दोनों ही क्षेत्र प्रचुर भंडार रखते हैं लिग्नाइट का। लिग्नाइट कोयले का अयस्क है, तो तमिलनाडु में ये दोनों स्थान हैं। तमिलनाडु सबसे ज़्यादा लिग्नाइट भंडार वाला राज्य है। किस वर्ष सर्वप्रथम चरखे को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तिरंगे झंडे के बीच वाली पट्टी में जगह दी गई थी? आपको पता है कि जब गांधी जी ने नारा दिया था कि विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार करो, स्वदेशी अपनाओ, उसमें चरखे ने, चूँकि सूत काटा जाता था, घर पे लोग सूत काटना शुरू कर दिए थे, गांधी जी स्वयं चरखा चलाते थे, उसकी शुरुआत उन्होंने की थी, तो चरखे को राष्ट्रीय एकता के प्रतीक के रूप में उसमें स्थापित कर दिया गया था एक प्रकार से। तो वर्ष 1931 में चरखे को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तिरंगे झंडे के बीच वाली पट्टी में जगह दी गई थी। निम्नलिखित में से अच्छा 1931 में एक प्रमुख अधिवेशन हुआ था। कौन सा अधिवेशन था पता है आपको? वो कराची अधिवेशन था। अब मेरा प्रश्न यह है कि कराची अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। निम्नलिखित में से कौन सी घटना सर्वप्रथम घटित हुई? तो इनमें से कौन सी घटना सबसे पहले घटित हुई आपको बताना है। और यहाँ पे चारों से निपट लिया तो पांचवा ऑप्शन भी है, तो इसीलिए प्रश्न बहुत आसान आते हैं, लेकिन आपको ई वाला ऑप्शन थोड़ा सा दिग्भ्रमित करेगा, लेकिन बार बार जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये सब चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी। देखिए, पहली सूती कपड़ा मिल बम्बई में स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ चौवन में, ध्यान रखिएगा अठारह सौ चौवन में, रट लीजिए एकदम से। टिस्को की स्थापना कब हुई थी? 1907 में। सिंध पर अंग्रेजों का अधिकार कब हुआ था? अठारह सौ तिरालीस में। सालबाई की संधि कब हुई थी? सत्रह सौ बयासी में। इतिहास थोड़ा सा पढ़ लोगे यार, ये सब डेट वोट याद रखने की जरूरत नहीं है, आपको घटना का क्रम याद रहेगा। हाँ, ये तो बहुत पहले हुई थी। सालबाई की संधि कब हुई थी? सत्रह सौ बयासी में हुई थी। सबसे पहले ये हो जाएगी, तो सबसे पहले घटना कौन घटित हुई? सालबाई की संधि। ठीक है, सीधा से आंसर डी वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से किस वर्ष भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया गया था? भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित किया गया था? तो 1904 में पारित किया गया था। डी वाला राइट आंसर है। देखिए, भारत में विश्वविद्यालयों की स्थिति और क्या संभावनाएं हो सकती हैं इसकी जांच करने के लिए और इस संदर्भ में प्रस्ताव की सिफारिश करने के लिए रैले कमीशन बोलते हैं उसको, थॉमस रैले की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया था। इस समय गवर्नर जनरल कौन था या वायसराय कौन था आपको पता है? लॉर्ड कर्जन, जिसके समय में बंगाल विभाजन भी हुआ था 1905 में। तो कर्जन के समय में थॉमस रैले की अध्यक्षता में नियुक्त की गई थी एक आयोग की। इसको प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा पर रिपोर्टिंग से बाहर रखा गया था, ध्यान रखिएगा। ये विश्वविद्यालय से संबंधित था, प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा संबंधित नहीं था। ये अक्सर एग्जाम में आता है, इसलिए यहाँ आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। तो इसी ने सिफारिश दी थी, जिसकी रिपोर्ट के परिणाम स्वरूप ही 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया गया था। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत कंपनी के अधीन पद धारण करने के लिए किसी व्यक्ति को धर्म, जन्मस्थान, मूलवंश या रंग के आधार पर अयोग्य न ठहराए जाने का उपबंध किया गया? अभी जो इसकी झलक आपको किसमें दिखती है? Are, article 16 में दिखती है, अनुच्छेद 16 जो हमारा संविधान है इसकी पूर्णतः झलक दिखती है। तो ये किसमें प्रावधान किया गया, किस चार्टर अधिनियम में? बड़ा बढ़िया प्रश्न है।
तो वो चार्टर अधिनियम 1833 था। ठीक है, ये रट लीजिएगा एकदम से। 1833 चार्टर अधिनियम ब्रिटिश भारत का केंद्रीकरण की दिशा में एक निर्णायक कदम था। इसी अधिनियम में तमाम विशेषताएं थी, जिसमें जो गवर्नर जनरल था बंगाल का, उसके उसे पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था और लॉर्ड विलियम बेंटिंक पहले गवर्नर जनरल थे भारत के। ठीक है, तो याद रखिएगा इस चीज़ को। इसमें तमाम परिवर्तन किए गए थे, तमाम बड़े निर्णय लिए गए थे। उनमें से एक निर्णय ये भी था कि कंपनी में जो पद धारण किया जाएगा उसमें किसी व्यक्ति को धर्म, जन्मस्थान, मूलवंश या रंग के आधार पर अयोग्य नहीं ठहराया जाएगा, उसके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा इस आधार पे। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी वाला। निम्नलिखित में से कौन सा कथन मुगल चित्रकला के संबंध में असत्य है? मुगल चित्रकला की बात की जा रही है यहाँ पर। तो जहांगीर ने हेरात के आगा राजा के नेतृत्व में आगरा में एक चित्रशाला की स्थापना की, सही है। औरंगजेब चित्रकला चित्रकला को इस्लाम के विरुद्ध मानता था, चित्रकला और संगीत कला दोनों का ही विरोधी था ये, तो ये भी सही है। अकबर के समय पहली बार भित्ति चित्रकारी की शुरुआत हुई, ये भी सही है। मीर सैयद अली को पूर्व का राफेल कहा जाता है, ये गलत है। पूर्व का राफेल इनको नहीं कहा जाता है, वो बेहजाद को कहा जाता है, बेहजाद को कहा जाता है। ठीक है, तो बाकी सभी कथन। अब बेहजाद कौन था इसके बारे में पूछा जाए तो बेहजाद बाबर की जो कृति है तुजुके बाबरी, उसमें इसका जिक्र मिलता है बेहजाद का। तो बेहजाद बाबर के समकालीन चित्रकार था, उससे पूर्व का राफेल कहा जाता है, न कि मीर सैयद अली को। तो डी वाला राइट आंसर हो जाएगा। अठारह सत्तावन के विद्रोह के दमन के संदर्भ में कौन सा क्रम सही, मतलब सबसे पहले कहाँ विद्रोह का दमन हुआ और सबसे अंत में कहाँ विद्रोह का दमन हुआ, ये पूछ रहा है। तो ये तो आपको पता है, सबसे पहले मेरठ में किया गया दमन, उसके बाद दिल्ली में, उसके बाद फिर कानपुर, फिर लखनऊ और अंत में झांसी। तो यही क्रम सही होगा, मेरठ, दिल्ली, कानपुर, लखनऊ, झांसी, डी वाला। देखिए बहुत अच्छे प्रश्न बनाते हैं सब। आलमगीर नामा नामक ग्रंथ का संकलन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया? आपको पता है आलमगीर की उपाधि किसने धारण की थी? तो थे औरंगजेब। ये आलमगीर प्रथम भी कहा जाता है इसको, क्योंकि बाद में एक आलमगीर द्वितीय भी हुआ था उत्तर मुगल कालीन में। तो इसके समय मोहम्मद काजिम, इसका जो शुरुआती दस साल था औरंगजेब का, उस दस साल का विवरण इसने प्रस्तुत किया है। ध्यान रखिएगा आलमगीर नामा में मोहम्मद काजिम ने। सी वाला राइट आंसर। निम्नलिखित में से किसे गरीब नवाज कहा जाता था? किसे गरीब नवाज कहा जाता था? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को गरीब नवाज कहा जाता था। ठीक है, गंगा नदी के दक्षिण में इसकी सहायक नदी सोन के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? तो बहुत आसान प्रश्न है, बिहार वालों के लिए तो कुछ है ही नहीं है, मगध, डी वाला राइट आंसर, ठीक है, जिसकी राजधानी पाटलिपुत्र थी, बाद में पाटलिपुत्र हुई थी, पहले राजगिरी थी, गिरिब्रिज, फिर पाटलिपुत्र हुई। तो इस तरह से मगध डी वाला राइट आंसर है। सोलह महाजनपदों में सबसे ज़्यादा मजबूत महाजनपद यही था। तो गंगा की सहायक नदी सोन नदी के आसपास का क्षेत्र ये प्राचीन काल में मगध कहलाता था। हाल ही में टाइम्स हायर एजुकेशन द द्वारा वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 जारी किया गया। निम्नलिखित में से कितने भारतीय संस्थानों को शीर्ष एक हज़ार यूनिवर्सिटीज़ में स्थान दिया गया है? हमने रामायण वीडियो में बताया भी आपको। तो कितने संस्थानों को? कुल पैंतीस संस्थानों को। पिछले वर्ष कितने थे? छत्तीस थे, ठीक। हाल ही में राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक चर्चा में रहा है। यह निम्नलिखित में से किस निकाय द्वारा जारी किया जाता है? तो खाद्य सुरक्षा, राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक किसके द्वारा जारी किया गया है? भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा, F S S A I के द्वारा यह जारी किया गया है, ठीक है। भारत वर्ष 2023 में जी ट्वेंटी सम्मेलन की मेजबानी करेगा। निम्नलिखित में से कौन भारत की ओर से शेरपा होंगे? तो जी ट्वेंटी की मेजबानी वर्ष 2023 में मेजबानी करेगा भारत। कौन भारत की ओर से शेरपा होंगे? तो कौन होंगे? पीयूष गोयल, ठीक है। वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2021 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? तो यह सूचकांक विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है। सत्य पूछ रहा है। यह सूचकांक जीरो से वन के स्कोर, ये, ये तो सही है, जीरो से वन के स्कोर के मध्य, लेकिन आप एक सही पाकर ये नहीं, यूपी पीसीएस में एक सही माना पाया आपने, गोला कर दिया, बाकी विचार नहीं किया। लेकिन यहाँ विचार करना होगा क्योंकि ई वाला यहाँ पर है, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक, इसलिए ध्यान रखिएगा। तो यह सूचकांक विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है, सही है। यह सूचकांक शून्य से एक के स्कोर के मध्य विस्तारित है, जिसमें जीरो का अर्थ पूर्ण लैंगिक समानता और एक का अर्थ पूर्ण लैंगिक असमानता, उल्टा दे दिया है। जीरो का अर्थ पूर्ण लैंगिक असमानता है और एक का अर्थ पूर्ण लैंगिक समानता है, तो इसलिए यह गलत है। इस सूचकांक के 2021 संस्करण में भारत का स्थान ब्रिक्स देशों में सर्वोच्च है, गलत है। ब्रिक्स देशों में सर्वोच्च स्थान है साउथ अफ्रीका का।
भारत का स्थान ब्रिक्स देशों में सबसे लीस्ट, सबसे नीचे है, ध्यान रखिएगा। साउथ अफ्रीका के बाद रूस है, फिर ब्राज़ील है, फिर चीन है, उसके बाद भारत का स्थान आता है ब्रिक्स देशों में। यह सूचकांक प्रत्येक दो वर्ष जारी हो जा, होता है, गलत है, तो प्रतिवर्ष जारी होता है और 2006 से ही प्रतिवर्ष जारी हो रहा है। तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा ए वाला, विश्व आर्थिक मंच जारी करता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? कच्चे तेल का उत्पादन सर्वाधिक अपतटीय क्षेत्र में होता है। तांबा महत्वपूर्ण, ये पूछ रहा है असत्य, ध्यान रखिएगा, सत्य असत्य में कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाती है जल्दबाजी में। तो तांबा महत्वपूर्ण अलौह धातु है, ठीक है, बिल्कुल, इसमें लोहा नहीं होता तांबे में, सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। प्राथमिक स्वर्ण अयस्क का सर्वाधिक कुल भंडारण बिहार राज्य में है। ये प्राथमिक स्वर्ण अयस्क की बात कर रहा है, सर्वाधिक भंडारण बिहार राज्य में है, बिल्कुल सही है। नए आंकड़ों के अनुसार मध्य प्रदेश का पन्ना जिला स्वर्ण खानों के लिए प्रसिद्ध है, ये गलत है। मध्य प्रदेश का जो पन्ना जिला है दोस्तों, वो स्वर्ण खानों के लिए नहीं बल्कि हीरे के खानों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक, तो यही वाला राइट आंसर हो जाएगा, बाकी तीनों सत्य हैं। बिहार राज्य में जैविक कृषि को बढ़ावा देने हेतु गंगा नदी के तट पर स्थित कितने जिलों को मिलाकर एक जैविक कॉरिडोर स्थापित किया जा रहा है? तो बिहार राज्य, बिहार स्पेशल से सवाल है, बिहार स्पेशल जैसे उत्तराखंड स्पेशल कराएंगे छः बजे वाले में, वैसे आठ बजे वाले में बिहार स्पेशल कराएंगे, चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। बिहार राज्य में जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए गंगा नदी के तट पर स्थित कितने जिलों को मिलाकर एक जैविक कॉरिडोर स्थापित किया जा रहा है? तो कुल तेरह जिलों को मिलाकर के। तो ऑप्शन कोई नहीं सही है इसमें से, तो कौन राइट आंसर हो जाएगा? ई, उपयुक्त में से कोई नहीं। निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सर्वाधिक नगरीकृत देश है? विश्व का सर्वाधिक नगरीकृत, मैंने मानचित्र जब पढ़ाया था आपको तो बताया था, मानचित्र मैप वाला जो प्लेलिस्ट है उसमें मैप का वीडियो उत्तराखंड वाले भी और बिहार वाले दोनों लोग देख लीजिएगा, काफ़ी आपका लाभ होगा दोनों लोगों का, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सिंगापुर सर्वाधिक नगरीकृत देश है विश्व का, ठीक है। सिंगापुर के अलावा जो 100% नगरीकरण वाले देश हैं, केवल सिंगापुर ही नहीं है, 100% जो नगरीकरण वाले देश हैं, Hong Kong, Macau, Monaco, Nauru, Singapore, Gibraltar, Ireland America वाला, और सेंट मैट्रिन जो डच का है, कुवैत, बरमूडा, ये सभी देश क्या हैं, 100% नगरीकृत हैं, ठीक। तो इनमें से कोई भी ऑप्शन होगा सही होगा, इनमें कोई भी नहीं है। कुवैत होता अगर तो दोनों सही हो जाते, तभी वाला राइट आंसर हो जाता। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश सर्वाधिक महिला साक्षरता प्रतिशत वाला है? कौन सा राज्य और या केंद्र शासित प्रदेश सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला? यहाँ देखिए ध्यान दीजिएगा, केरल दिया नहीं है, तो सर्वाधिक कौन हो जाएगा? त्रिपुरा।
ठीक है, त्रिपुरा सर्वाधिक महिला प्रतिशतता वाला है। केरल के बाद मिजोरम आता है, मिजोरम के बाद गोवा आता है, गोवा के बाद चौथे स्थान पे त्रिपुरा आता है। तो टॉप फाइव याद रहेगा तो आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। और न्यूनतम साक्षरता अगर पूछा होता, यहीं पर सर्वाधिक पूछा है, न्यूनतम साक्षरता पूछा होता तब बिहार पहले स्थान पे हो जाता पूरे देश में। निम्नलिखित में से कौन सी योजना सर्वप्रथम अस्तित्व में आई थी? ये विभिन्न योजनाएं हैं। तो देखिए, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना ये 15 जुलाई 2015, 15 जुलाई 2015। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना ये 1 मई 2016, 1 मई 2016। स्मार्ट सिटी मिशन 25 जून 2015। मेक इन इंडिया 25 सितंबर 2014। तो सबसे पहले कौन योजना आई? मेक इन इंडिया आई। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है पूछ रहा है। धर्म सभा की स्थापना, अच्छा सुमेलित नहीं है पूछ रहा है। धर्म सभा की स्थापना राधाकांत देव ने की थी, सही है। परमहंस मंडली की स्थापना शिवदयाल साहब ने नहीं की थी, शिवदयाल साहब ने राधा स्वामी सत्संग की स्थापना की थी, ध्यान रखिएगा। परमहंस मंडली की स्थापना ये पांडुरंग ने की थी, दादोबा पाउंडर पांडुरंग ने, ठीक। तो परम परमहंस मंडली की दादोबा पांडुरंग ने की थी, न कि शिवदयाल दयाल साहब ने, बल्कि शिवदयाल साहब ने किसकी स्थापना की थी? राधा स्वामी सत्संग की। देव समाज की स्थापना शिवनारायण अग्निहोत्री ने की थी। समाज सेवा लीग की स्थापना एन एम जोशी ने की थी। तो केवल बी वाला गलत है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे बाद में घटित हुई? तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध या मैसूर युद्ध यहाँ दिया है, मैसूर युद्ध मतलब आंग्ल मैसूर युद्ध, तो हालांकि इसको दिख देना चाहिए था द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। तो ये हुआ था 1780-84 के बीच, 1780 से 84, हैदर अली और अंग्रेजों के बीच। ब-, कब? 1780 में मान के चलिए, 1780-84। बक्सर का युद्ध कब हुआ था? 1764 में हुआ था, प्लासी के बाद बक्सर का युद्ध हुआ था। चिलियान का या चिलियावाला का जो चली, युद्ध हुआ था अठारह सौ उनचास में हुआ था, सिखों के बीच और अंग्रेजों के बीच। वांडीवाश का युद्ध, ये जिसको कर्नाटक का प्रसिद्ध युद्ध बोलते हैं, अंतिम युद्ध बोलते हैं, अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच हुआ था, जिसमें अंग्रेज निर्णायक रूप से विजयी हुए थे। ये कब हुआ था? 1760 में हुआ था।
तो पूछ रहा है सबसे बाद में कौन सी घटित हुई? तो सबसे बाद में कौन सी घटित हुई? अठारह सौ उनचास वाली, चिलियान वाला युद्ध। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, चिलियान का युद्ध, चिलियान वाला युद्ध। 1920 ईस्वी में नागपुर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की, जिसके अंतर्गत असहयोग आंदोलन चलाने का प्रस्ताव स्वीकार हुआ? ये प्रश्न कई बार आ चुका है, कई परीक्षाओं में आ चुका है, कई स्टेट एग्जाम्स में आ सकता है, आज आ चुका है। तो 1920 ईस्वी में नागपुर अधिवेशन की अध्यक्षता विजय राघवाचार्य ने की, जिसमें असहयोग आंदोलन चलाने का प्रस्ताव स्वीकार हुआ था। ठीक है, हालांकि इसके पहले कोलकाता अधिवेशन में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन से संबंधित प्रस्ताव को रखा था, लेकिन दिसंबर 1920 में कांग्रेस के जो वार्षिक अधिवेशन था नागपुर में जो हुआ था, जिसके अध्यक्ष श्री विजय राघवाचार्य थे, इनकी अध्यक्षता में चितरंजन दास ने असहयोग आंदोलन से संबंधित प्रस्ताव को रखा था। ये पूछा जाता है किसने रखा था। हालांकि यही चितरंजन दास थे जिन्होंने कोलकाता अधिवेशन, जो विशेष अधिवेशन था जहां गांधी ने प्रस्ताव को रखा था, वहां पर चितरंजन दास ने इस प्रस्ताव का विरोध किया था, लेकिन नागपुर में यही प्रस्ताव लाए थे। जयप्रकाश नारायण को निम्नलिखित में से कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है? ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है। किसी व्यक्ति विशेष के बारे में जानिए तो कौन-कौन से पुरस्कार पाया है ये भी जानिए। तो स्वतंत्रता सेनानी थे, समाज सेवक थे, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। 1902 में इनका जन्म हुआ था 11 अक्टूबर को। 1999 में इनके मृत्यु के पर, पश्चात इनको भारत रत्न दिया गया था। तो राइट आंसर बी होगा। ठीक है, हालांकि इनको रमन मैग्सेसे पुरस्कार भी मिला था 1965 में, तो इनको भारत रत्न भी मिला था, रमन मैग्सेसे पुरस्कार भी मिला था, इसलिए राइट आंसर इसका होगा ई। क्या होगा? ई राइट आंसर होगा। बाकी कल के वीडियोस से हम थोड़ा लंबा खींचेंगे चीज़ों को ताकि आप लोगों का सब कवर हो सके। तो एक निश्चित नियम बना दे रहा हूँ आप लोगों के लिए, 6 बजे शाम को उत्तराखंड, 8 बजे रात को डेली सड़सठवां BPSC Prelims, ठीक है। और इनका प्लेलिस्ट बना दे रहा हूँ। आप लोगों को टेस्ट सीरीज चाहिए अगर, तो टेस्ट सीरीज हमारे यहाँ उपलब्ध है। Nine four five three double seven five zero three nine ये व्हाट्सअप नंबर है। संपर्क करके आप टेस्ट सीरीज एक साथ प्राप्त कर सकते हैं, शेड्यूल के अनुसार टेस्ट दे सकते हैं। बहुत ही उम्दा टेस्ट हैं वो। टेस्ट अगर सॉल्व करते हैं तो काफ़ी एक्सप्लेनेशन के साथ आप लोगों को क्लियर हो जाएंगी चीज़ें, काफ़ी मदद मिलेगी सड़सठवें बीपीएससी में। बहुत ज़्यादा टेस्ट नहीं है, लेकिन जो हैं वो आपके काम के हैं और बहुत ही टेक्निकलिटीज़ के साथ कि कुछ पोर्शन आपका छूट ना जाए, इस तरह से उसको बनाया गया है। बाकी ये जो सीरीज है इसको देख लीजिएगा, अवलोकन कर लीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। उत्तराखंड के लिए भी कह रहा हूँ, बीपीएससी के लिए भी कह रहा हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।